हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम consistent and inconsistent pair of linear equation के बारे में पढ़ेंगे। देखेंगे कि कब हमारी जो लीनियर इक्वेशन है कंसिस्टेंट होंगी और कब इनकंसिस्टेंट होंगी। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारे पास जो लाइंस हैं वो कौन-कौन से टाइप की हो सकती हैं। ठीक है, तो फर्स्ट वाली जो लाइन है वो हमारे पास यहाँ पर Intersecting लाइन दे रखी है, ठीक है, जो कि एक पॉइंट पे मीट करती है। सेकंड हमारी Coincident लाइन है जो कि एक दूसरे को ओवरलैप करती है, और थर्ड हमारी है Parallel लाइन जो कि कभी भी एक दूसरे को मीट नहीं करेगी। ठीक है, तो ये तीन तरीके की लाइन होती है। अब हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा कंसिस्टेंट होगा और कौन सा इनकंसिस्टेंट होगा। ठीक है, तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक टेबल दिख रही है, ठीक है, Intersecting लाइन की, Coincident लाइन की और Parallel लाइन की। अब आपको ये पता होना चाहिए कि अगर हमारे पास किसी भी पेयर का एक या एक से ज़्यादा सॉल्यूशन आ रहे हैं तो वो लाइन जो होंगी कंसिस्टेंट होंगी। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट वाले केस में हमारे पास Intersecting लाइन है, यहाँ पर कितने सॉल्यूशन होते हैं, एक सॉल्यूशन होता है, ओनली वन सॉल्यूशन। ठीक है, तो अगर ओनली वन सॉल्यूशन है तो ये भी क्या होगा हमारा, ये हमारा कंसिस्टेंट सॉल्यूशन होगा। ठीक है, सेकंड में होता है हमारे पास Coincident लाइन जिसके सॉल्यूशन जो होते हैं इनफाइनाइट होते हैं। ठीक है, इसके बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं। ठीक है, तो ये भी हमारा कंसिस्टेंट होगा, लेकिन जो Parallel लाइन है उसका कोई सॉल्यूशन नहीं होता। ठीक है, तो हमारा जो ये Parallel लाइन का पेयर बनेगा वो हमारा इनकंसिस्टेंट होगा। ठीक है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, किसी भी पेयर का अगर एक भी सॉल्यूशन आता है तो हमारा वो कंसिस्टेंट होगा, और जिसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा जैसे कि Parallel लाइन, वो हमारा इनकंसिस्टेंट होगा। ठीक है, तो उम्मीद है आपको कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट समझ में आ गया होगा। Thank you.